Hello friends, मैं हूं Shalu, creative cook Shalu में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं बहुत ही मज़ेदार चटपटी चटनी की recipe जो कि दो से तीन मिनट में बनकर तैयार हो जाती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे ले लिए फ्रेश Hari dhaniya, दो हरी मिर्च, आलू भुजिया, एक चम्मच नमक, छः से सात लहसुन की कलियां, नींबू का रस और एक इंच अदरक का टुकड़ा। अब हमने यहाँ पे ले लिया है एक मिक्सर जार। मैं यहाँ पे फ्रेश Hari dhaniya का यूज़ कर रही हूँ, देख सकते हैं आप, डंठल के साथ ही। डंठल से हमारी चटनी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। अब हम इसमें डाल देते हैं छः से सात लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल देंगे, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। मैं यहाँ पे दो हरी मिर्च का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे डाल देंगे लेमन जूस यानी कि नींबू का रस, इससे हमारी चटनी का स्वाद बढ़ जाएगा। अब हम यहाँ पे डाल देंगे आलू भुजिया। अगर आपके पास आलू भुजिया ना हो तो आप Sev bhujia का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे आधी गिलास पानी। ये देखिए, आधी गिलास पानी का यूज़ कर रही हूँ मैं इसे पीसने में। अब हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं। तो देखिए, हमारे हरे धनिए की चटपटी चटनी बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। कितना अच्छा कलर आ चुका है हमारी चटनी पे। अब हम इसे एक दूसरे बर्तन पर ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो देखिए, हमारी चटपटी चटनी बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। झटपट से बन जाने वाली चटनी की ये recipe आपको कैसे लगे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आप इसे पूड़ी, पराठे, सैंडविच किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी recipe पसंद आई तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही Bell icon ज़रूर प्रेस कर लें जिससे मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो मैं मिलती हूं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye friends, thanks for watching my video.